सहारा इंडिया से पैसा पाने के लिए आवेदन शुरू। दोस्तों, अगर आपने भी सहारा इंडिया में पैसे जमा किए थे और आप भी अपना पैसा वापस पाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि आप सभी के लिए नया पोर्टल लॉन्च किया है, जिसकी जिसकी मदद से आप सभी अपना आवेदन जमा कर पैसा प्राप्त कर सकते हैं। इससे जुड़ी हर एक जानकारी को सरल और आसान भाषा में हमने इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप सहारा इंडिया रिफंड से जुड़ी कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप सभी के लिए यह वीडियो महत्वपूर्ण है। तो आप सभी इस वीडियो को पूरा देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सहारा इंडिया के लोगों के द्वारा जमा किए पैसे को वापस करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक नया पोर्टल की शुरुआत की है, जिसकी मदद से सभी लोग ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं और अपना पैसा वापस ले सकते हैं। आवेदन करने के लिए सबसे ज़रूरी दस्तावेज, सबसे पहले आपके पास सहारा इंडिया में जमा हुई पासबुक, आवेदन का बैंक खाता पासबुक, जमाकर्ता के आधार कार्ड, जिस किसी ने पचास हज़ार से ज़्यादा पैसे लगाए हैं उसका पैन कार्ड भी लगेगा। इन चार चीज़ों का होना आपके पास महत्वपूर्ण है। इस वेबसाइट को 18 जुलाई 2023 के दिन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा चालू किया गया है। अमित शाह ने ट्विटर पर ट्वीट कर यह बात कही है। यह पोर्टल सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार लॉन्च किया गया है, जिसमें सरकार को दिसंबर से पहले लोगों के पैसे लौटाने के आदेश दिए गए हैं। सहारा इंडिया ऑनलाइन रिफंड के लिए आवेदन कैसे करें वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। सहारा इंडिया रिफंड के लिए आप सभी को सहारा इंडिया की वेबसाइट पर जाना होगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अभी हम सहारा इंडिया की वेबसाइट पर आ चुके हैं, जिसमें आपको सबसे पहले आधार कार्ड के नंबर लगाने होंगे। यहाँ आपको अपनी जानकारी भर के अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। उसके बाद आपको लॉगिन और पासवर्ड मिल जाएंगे। उसके बाद आपको जमाकर्ता लॉगिन पर जाना है और आपको वहाँ पर लॉगिन और पासवर्ड लगाने हैं। यहाँ पर लॉगिन होने के बाद आपको जो सहारा इंडिया की तरफ से पासबुक मिली है उसके डॉक्यूमेंट आपको यहीं पर लगाने हैं। और आपने पचास हज़ार से अधिक की राशि सहारा इंडिया में लगाई है तो आपको पैन कार्ड भी लगाना होगा।
लाइक बटन को एक साथ दबा दो और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर डालो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लास्ट तक देखते रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you दोस्तों, thanks.